दोस्तों, आज के इस युग में, आज के इस ज़माने में कोई भी business जो है वो छोटा नहीं रहा, स्पेशली तब जब वो business अगर आपको महीने के 20 से तीस हज़ार कमा के दे सकता है तो वो छोटा business तो नहीं कहलाया जा सकता। आज हम बात करेंगे कि कैसे आप भी एमबीए चाय वाले की तरह, पटना की ग्रेजुएट चाय वाले की तरह chai ka business शुरू करके अच्छा खासा इनकम आप कर सकते हैं। दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि कैसे एक चाय की दुकान से शुरू करके आने वाले टाइम में आप एक से ज़्यादा चाय की दुकानें खोल सकते हैं और, और आप जो है लाखों में कमा सकते हैं। तो वीडियो देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं Businessman Bano be your own boss channel. तो दोस्तों, chai ka business एक ऐसा business है जो सबसे कम इन्वेस्टमेंट में स्टार्ट किया जा सकता है और साथ ही ये एक ऐसा business है जो काफ़ी ज़्यादा फलने फूलने वाला business है। इस business का स्कोप और डिमांड बहुत है और ये बात आज सभी को पता है, कोई भी इस बात से अनजान नहीं है। इस business के लिए सबसे पहले आपको सर्वे करना चाहिए। आप सर्वे कर लें और अब सर्वे कैसे करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि जिस भी शहर में आप रहते हैं वहाँ पे जहाँ जहाँ भी टॉप क्लास की चाय मिलती है, ये आपको पता है लोगों के ज़रिए, तो वहाँ वहाँ आप जाइए। जहाँ जहाँ ज़्यादा बहुत ज़्यादा भीड़ होती है वहाँ वहाँ जाइए, वहाँ पे आप चाय को टेस्ट कीजिए एक बार, ताकि आपको पता चले कि वो जो चाय वाला है उसके वहाँ पे वो किस तरह का चाय वो बेचता है, किस तरह का टेस्ट उसका होता है, वो चाय में क्या मिलाता है जिससे कि उसके चाय में इतना टेस्ट आता है और लोग इतने उसके यहाँ पे आते हैं, इतनी भीड़ होती है। ये पहली चीज़ हो गई। अब आपको जब पता चल जाए कि उससे अच्छी चाय आप लोगों को दे सकते हैं, अपने दुकान में उपलब्ध लोगों को करा सकते हैं, भीड़ अपने पास आप खींच सकते हैं, तो आप शुरू करने का आप जो है मन बना सकते हैं। अब बारी कर, सबसे पहले जो आएगी वो आएगी कि भाई चाय की दुकान शुरू करने के लिए आपको रॉ मटेरियल लगेगा, क्या-क्या सामान लगेगा वो आपको तो लाना होगा ना। तो रॉ मटेरियल में तो सभी को पता है कि भाई पानी, दूध, चाय पत्ती, चीनी और डिफरेंट टाइप्स जो फ्लेवर्स होते हैं, जैसे लौंग वाली चाय, इलायची वाली चाय, अदरक वाली चाय और भी बहुत तरह के आते हैं, वो सभी आप देखिएगा, मैं यहाँ पे फ़ोटो डाल दूँगा, वो आप देखिएगा। तो इतने तमाम तरह के जो फ्लेवर्स हैं, इन तमाम तरह के फ्लेवर्स के आपको चाय बना के लोगों को आपको पिलाना होगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके पास आएँ, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको उपलब्ध करनी होंगी, आपको पहले से ही ये चीज़ें अपने पास व्यवस्था करनी होगी। अब दूध का तो भाई आपको कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है, आप डेयरी से ले सकते हैं या फिर जो लोग गाय भैंस पालते हैं और दूध बेचने का business करते हैं उनसे आप दूध ले सकते हैं। चाय पत्ती आप लोकल मार्केट से ले लीजिएगा, चीनी भी लोकल मार्केट्स में आपको मिल ही जाएगा, अदरक, लौंग, इलायची, बाकी तमाम चीज़ें सब भी आपको लोकल मार्केट में अपने एरिया में अपने शहर में मिल ही जाएंगे। उपकरण के रूप में आप क्या इस्तेमाल आपको करना है, उपकरण के रूप में आप गैस या फिर वो स्टोव जो आते हैं वो, इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही आपको छलनी, केटली, गिलास, आ, कप, फिर पेपर कप, तमाम चीज़ें, कुल्हड़ भी बहुत लोग आजकल कुल्हड़ में भी पीते हैं तो कुल्हड़, ये तमाम चीज़ें आप ही जो हैं ये आप खुद ही ये समझ जाएँगे कि आपको क्या क्या लगने वाला है। आपको बस इतना ही करना है कि एक चाय की दुकान में आप खड़े रहिए तो आपको खुद को दिख जाएगा कि उसके पास क्या क्या सामान है और आपको क्या क्या लेना है। साथ ही इसमें एक्स्ट्रा में अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, मतलब एक्स्ट्रा में आपके पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है थोड़ा सा, तो आप इन चीज़ों के अलावा, ये तो हो गया, ये तो चाहिए ही, पर इनके अलावा अगर आपके पास थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट है तो आप कुछ चेयर्स ले लीजिए ताकि लोग आएँ तो बैठ के चाय पी सकें। अगर आप आ, मतलब एक स्टॉल बनवाते हैं, कोई गुमटी टाइप बनवाते हैं या फिर कोई शॉप आप किराए पे लेते हैं और वहाँ पे अपना जो है दुकान ओपन करना चाहते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं। अब बारी आती है कि अगर दुकान खोलना है तो आपको जगह का सिलेक्शन कैसे करना है, लोकेशन कौन सा चुनना है। तो देखिए ये एक ऐसा business है जहाँ भी आप खोलिए ये चलेगा। चाहे आप इस दुकान को स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, ऑफिसेस के सामने खोलिए, चाहे railway stand, bus stand, auto stand, main market, सब्जी मार्केट, कहीं भी खोलिए, जहाँ भी आप खोलिए ये business चलेगा। बस ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पे दिन भर लोगों का आना जाना रहता है, भीड़ भाड़ वाला इलाका है। बस इस बात का आपको ध्यान देना है, ऐसी जगह खोलिए बहुत चलेगा। अब मेन बात सुनिए, आपको अपने चाय की क्वालिटी मेंटेन करनी पड़ेगी। हर तरह की चाय के फ्लेवर्स उपलब्ध कराते रहने होंगे। साथ ही दुकान की जो साफ़ सफाई है उस पर आपको ध्यान देना होगा। बर्तन, गिलास, हर चीज़ की साफ़ सफाई पे ध्यान देना होगा। साथ ही दुकान में अगर आपसे पॉसिबल हो सके तो रेडियो वगैरह लगा दीजिए, थोड़ा सा म्यूज़िक चला दीजिए ताकि लोग चाय पीते हुए जो है म्यूज़िक का मज़ा लेते हुए चाय पिए, एंजॉय करें, एंटरटेन हो। इन चीज़ों का थोड़ा आपको ध्यान देना होगा। साथ ही दुकान में अगर आपसे पॉसिबल हो सके तो न्यूज़पेपर रख लीजिए हिंदी वाला। उससे भी बहुत सारा जो है फ़ायदा ये होता है कि जो लोग आपके दुकान में चाय पीने आएँगे वो आ, मतलब म्यूज़िक भी सुन सकते हैं। अगर उनको न्यूज़पेपर पढ़ना है तो वो बैठ के न्यूज़पेपर भी पढ़ सकते हैं और न्यूज़ पेपर पढ़ते हुए, गाना सुनते हुए वो चाय पी रहे हैं, चाय का मज़ा ले रहे हैं, ये सब। साथ ही आपको ये भी बताऊँ कि आपको अपना और अपने जो आप जो लेबर रखेंगे, जो चाय बनाने वाला आप रखेंगे, जो स्टाफ रखेंगे, इन दोनों को, आपको और आपके लेबर को अपने कस्टमर के प्रति व्यवहार जो है बहुत ही अच्छा रखना होगा ताकि कस्टमर जो है वो बार बार खींचा चला आए आपके पास। एक चीज़ और बता दूँ कि सभी को पता है कि लोग चाय के साथ नमकीन या बिस्किट ये सब लेना पसंद करते हैं, तो इसलिए आपको इन चीज़ों को भी अपने दुकान में चाय के साथ ज़रूर रखना है और इनका अलग से आपको इनकम भी होगा। चाय के इनकम तो आपको होगा ही, साथ ही ये जो बिस्किट, ये जो स्नैक्स वगैरह आप रखेंगे, नमकीन वगैरह रखेंगे, बिस्किट वगैरह रखेंगे, इन चीज़ों का आपको अलग से इनकम होगा और लोग भी आपके दुकान में चाय के साथ नमकीन, बिस्किट ये सब खाने का मज़ा ले पाएंगे।
तो दोस्तों इन चीज़ों को आपको करना है, इतना ही आपको तैयारी करना है, इतना ही इसमें जो छोटा मोटा जो आपको इन्वेस्टमेंट होगा वो होगा, बहुत ज़्यादा आपको इन्वेस्टमेंट करना भी नहीं है। आप चाहे तो पाँच हज़ार से शुरू कर सकते हैं, आप चाहे तो दस हज़ार से कर सकते हैं, आप जितने बड़े लेवल पे जाना चाहेंगे जा सकते हैं, जितने कम लेवल पे आप शुरू करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इसमें लगता ही नहीं है। तो ये चीज़ हो गई। अब इससे इनकम आपको कितना हो सकता है, तो जैसा मैंने शुरू में ही बताया था कि बीस से तीस हज़ार रुपये आप इसमें, इस business में आसानी से कमा सकते हैं। और इन्वेस्टमेंट आपको ज़्यादा करना नहीं है शुरू में, आपका जैसे जैसे सेल बढ़ता जाए आप वैसे वैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ाइए, सामान बढ़ाइए, ये सब आप कीजिए। शुरू में आपको जितना मैंने आपको बताया उतना आपको नहीं करना है, मत कीजिए। मेन चाय बनाने का आइटम और चाय बनाने के बर्तन, इनका व्यवस्था करके आप उतर जाइए business में। उसके बाद धीरे धीरे आपका सेल बढ़े, आपके कस्टमर बढ़े, आपका इनकम बढ़े, आप धीरे धीरे बा, बाकी व्यवस्था करते रहिए। ये चीज़ें हैं। अब बारी ये भी है, मैं आपको बता दूं कि अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो आप एक लाइसेंस ज़रूर ले लीजिएगा। इससे क्या होता है कि आपको किसी भी तरह का लीगल परेशानी नहीं होगा, कभी भी कोई म्यूनसिपालिटी का किसी भी तरह का कोई आपको परेशान नहीं कर सकता है। आपके पास लाइसेंस रहेगा कि आपने दुकान ओपन करने के लिए आपने जो है वो लाइसेंस लिया हुआ है। ये चीज़ें हैं। तो दोस्तों ये चीज़ हो गई। तो जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप सच में इस business को करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। और एमबीए चाय वाला, ग्रेजुएट चाय वाली, इंजीनियर चाय वाला एक इंदौर का है, इस तरह के बहुत लोग हैं जो इस business में आके अपने आप को आगे बढ़ाएं। चाय सुट्टा बार के बारे में आपने सुना होगा, वो भी इसी business से आज आगे बढ़ चुके हैं। एक आउटलेट से 135 आउटलेट तक उनका हो गया है। एमबीए चाय वाला भी बड़ा फेमस हो गया है पूरे इंडिया में। तो दोस्तों business कोई भी छोटा नहीं होता, जैसे मैंने शुरू में ही बोला। तो अगर आप चाहते हैं इस business को करना तो बिल्कुल शुरू कीजिए और अपने बॉस खुद बनिए। और आप जितना नौकरी में कमाते हैं उससे ज़्यादा आप इस business से कमाइएगा। किसी भी business में अगर आप करते हैं ना, तो एक चीज़ की गारंटी है कि नौकरी में आपको जो है लिमिटेड सैलरी मिलेगी मंथ एंड में, लेकिन business में अनलिमिटेड। आप पता नहीं कर सकते, आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि महीने के आखिर में आप जो है कितना कमा सकते हैं। तो दोस्तों यही कहना था, अगर इस business को आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और साथ ही अगर नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं नए नए तरह के business ideas लेकर आता रहूँगा आप सभी के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।